चुशुल से और एक चीज मैं बताना चाहता हूं, वहां पे Rezang La मेजर शतन सिंह जी के समेत 114 13 कुमाऊं के जवानों ने शहादत दी, बलिदान दिया 18 नवंबर 1962 में। कांग्रेस के तत्कालीन सरकार ने माना ही नहीं। बहुत दुख होता है ये बताते हुए, बहुत दुख होता है। वहां पे 18 नवंबर 1962 के सुबह युद्ध हुआ, हमारे 114 जवान शहीद हुआ। चार महीने तक, चार महीने तक कांग्रेस ने उसका पूछताछ नहीं किया। माना कि दिल्ली सरकार ने कहीं भाग गया होगा, सरेंडर किया होगा, युद्ध का मैदान छोड़ दिया होगा। पूरा बर्फ पड़ा, विंटर में बर्फ में सारे हमारे वीर जवानों के लाशें ढक गया। धीरे धीरे बर्फ पिघलती गया। हमारे वहां जो भेड़ बकरी पश्मीना गोट चराने जाते थे, उन लोगों ने दिया, अरे ये तो लाश है, ये तो हमारे फौजी का है। तब जाके पता चला हमारे भारतीय सेना ने एक इंच तक नहीं गवाया। और वहां से the last man, Indian army का एक बहुत बड़ा स्लोगन आता है, जो अंतिम व्यक्ति अंतिम अम्यूनिशन तक वहां पे जो लड़ाई किया, the last man last round, ये आज बहुत फेमस स्लोगन है। वहां जो लाश पड़े थे हमारे सेनाओं के, किसी के हाथ में बम, किसी के हाथ में बंदूक, किसी के हाथ में जो इंजेक्शन, जो मेडिकल असिस्टेंट थे, पूछा ही नहीं कांग्रेस ने इतने बेशर्मी से। आज 60 साल के बाद नरेंद्र मोदी जी के सरकार ने मेजर शतन सिंह के समेत 114 जवानों को अपने शौर्य गाथा लिखने का जो समय दिया, वहां पे वार मेमोरियल बना के इस बात उसका उद्घाटन किया। यह कांग्रेस पार्टी हमेशा भारतीय सेना पे संदेह करते रहता है, उंगली उठाते रहता है। मैं बताना चाहता हूं अध्यक्ष।